और हीरो बन के चले जाते शेरू और मनीष गांधी जी, वो तो फिर सो जाते हैं, वो छः महीने बाद उठते हैं। मैंने एनपीसी शुरू करी, वो भी मेरा विजन था, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस में।
2021 में।
उस टाइम पे पच्चीस सौ रुपया पार्टिसिपेशन फीस थी, आज भी उतनी है।
जो आपने शुरू की उसकी फ़ीस सेम है।
हाँ एनपीसी सेम है। ले इन्होंने जो देख लो बारह हज़ार से ये लेके गए पच्चीस हज़ार तक, और टैनिंग के पचहत्तर सौ अलग से हैं।
टैनिंग में जनरल टैनिंग के पचहत्तर सौ पच्चीस हज़ार तो बत्तीस हज़ार तैंतीस हज़ार ऑलमोस्ट एक कैटेगरी के हो जाते हैं।
हाँ हो गया। हाँ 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 बिल्कुल। अगर किसी ने दो कैटेगरी खेलनी है तो उस, उसको उतने बढ़ जाते हैं उसके।
कितने बत्तीस के बत्तीस?
बत्तीस के कुछ कुछ डिस्काउंट मिलता है, लेकिन मोस्टली डबल पचास हो जाओ हो जाए।
पचास पचास साठ हज़ार हो जाता है पचपन हज़ार होता होगा।
हाँ हाँ
आप टैनिंग को सात हज़ार रुपये कुछ मतलब ऐसा ज़्यादा नहीं है छः सौ के या हज़ार रुपये में होता है जनरली लेकिन छः सौ का खर्चा सात साढ़े सात हज़ार कैसे हो सकता है टैनिंग का? एक एथलीट सिर्फ़ टैनिंग तो फिर मैं अपनी लगा के क्यों नहीं आऊँ?
हाँ, वो अलाउड नहीं है, रूल्स हैं। अब उसमें रूल एथलीट क्या कर सकता है?
अच्छा मैं अपना टैनिंग नहीं लगा के आ सकता।
नहीं, एक नया रूल शुरू किया कि एनपीसी के हर एक एथलीट को थर्टी डॉलर सीधा यूएस को देने पड़ेंगे। तो वो तो मेरे को पूछेगा, भाई मैं सर थर्टी डॉलर जो दे रहा हूँ उसका मेरे को बेनिफिट क्या है? मेरे पास तो उसको जवाब नहीं है। ये तो दो साल में दो बार आते हैं, ठीक है, हफ्ते के लिए, और हीरो बन के चले जाते हैं शेरू और मनीष गांधी जी, वो तो फिर सो जाते हैं, वो छः महीने बाद उठते हैं, और सारा साल एनपीसी को जो पूरा झंडा लेके मेरे को घूमना पड़ता है।
परेशान है।
फिफ्टी परसेंट प्रो कार्ड होल्डर को कोई जानता भी नहीं है। ये मेरा भी भरम था, प्रो कार्ड जीतने के बाद लाइफ चेंज होती है, ऐसा कुछ नहीं। जब मैं प्रो कार्ड जीता तो मुझे एक चेक दिया गया था पचास हज़ार का। मैं खुश था यार, पहली बार किसी सौ में पैसे मिल रहे हैं। उस वक्त मुझे जीतने के बाद जब मैंने चेक देखा तो उसमें नीचे लिखा हुआ था कि छः महीने सप्लीमेंट स्टेक मिलेगा मुझे।
तो प्रो कार्ड जीते आप चंडीगढ़ में आपको मिला एक फिफ्टी थाउज़ेंड का चेक वो पैसे मिले आपको कैश?
नहीं, वो पैसे नहीं थे, वो लोगों को दिखाने के लिए होता बड़ा अमाउंट फिफ्टी थाउजेंड। मेन चीज़ जो मिलती है वो नीचे लिखी हुई होती है, सिक्स मंथ इस ब्रांड का सप्लीमेंट आपको मिलेगा।
तो कैश प्राइस क्यों बोलते हैं उसको?
वही होता है दिखाना, लोगों को ये लगे, हर इंसान यही सोच रहा है मुझे पचास हज़ार मिले थे, वो नहीं थे। इवन वो जो छः महीने का स्टेक था ना, वो भी मुझे आज तक नहीं मिला।
ये 2000
आज तक 2020 से मैंने प्रो कार्ड जीता तो उनकी तरफ से एक मेडल और एक प्रो कार्ड के अलावा मुझे कुछ भी नहीं मिला और दो सप्लीमेंट के पाउच मिले थे। और जो छः महीने सप्लीमेंट देने की बात थी वो भी नहीं मिली, बल्कि मैंने पचास बार उनको एड्रेस भी सेंड किया था, आ, कल मिलेगा, कल लगा रहे, परसों लगा रहे, फिर।